असलाम अलकुम और रिव्यू स्पीके में खुशामदीद मेरा नाव अमीर है और ये है और अनर 8X की अन्बॉक्सिंग और फुल रिव्यू दोस्तों हुआवे ने अनर 6X और 7X के बाद अब अपना अनर 8X लांच कर दिया है और इनकी अनर लाइनप युजुली पर्फॉर्मन्स और या पावर यूजर्स के लिए होती है और इन फोन्स में अमूमन बड़ी स्क्रीन, बड़ी बैटरी, ज्यादा स्टोरेज और अच् टैबलेट्स और स्मार्ट वॉच्षस करीद सकते हैं और अगर आप यह फोन खरीदने में इन्त्रेस्टेड हो तो लिंक्स दिस्रिप्शन में हैं अनर 8X पाक्स्तान में 36,000 रुपए की डीटेल प्राइस में अवेलिबल है और चार कलर ऑप्शन्स हैं, ब्लू, ब्लाक, और पिंक तो आईए पहले फोन की अन्बॉक्सिंग कर लेते हैं पहले बॉक्स के ऊपर लगा प्लास्टिक उतार लेते हैं यह रहा फोन का वारंटी कार्ड आगे चलके बॉक्स के ऊपर लगाई यह कवर उतारते हैं और फिर सीले कार्ट के बॉक्स की लिट को खोल लेते हैं सबसे उपर Honor 8X का हैंड सेट है हैंड सेट वाकई बहुत अच्छा बनाया है फोन की फील और फिनिश प्रीमियम टाइप की है और ये ब्लू कलर कुछ हद तक Huawei Nova 3i के जैसा है बस फर्क इस स्ट्रिप का है फोन को एक सेकंड साइट पर रखके बाकी चीज़े देख लेते हैं फोन के साथ कुछ यूजर मैनियूल्स हैं और ये सिलिकोन का प्रोटेक्टिव कवर है आगे बढ़ें तो फोन के साथ ये 2 एम का नौन फास्ट चारजिंग केबिल पावर ब्रिक है ये 3-pin plug देखके मैं थोड़ा सा disappointed हुआ क्योंकि ये localized नहीं है पाकिस्तान में 2-pin plugs चलते हैं तो पाकिस्तान में भी इस्तवाल करने के लिए आपको एक 3-pin plug का adapter चाहिए होगा साथ में ये micro USB केबल है और एक मामूली सा hands-free headset है फोन की build quality बहुत अच्छी है आगे gorilla glass 3 है और पीछे glass की 15 layers है जिनसे ये back बहुत चमकती धमकती है फोन हाथों में उठाने में भी बहुत अच्छा है back के एक हिसे का थोड़ा different look है जिससे camera वाली side नुमाया होती है और मुझे personally ये look बहुत अच्छा नहीं लगा बीच में ये aluminium की frame है और phone का वजन और इसकी hand feel अच्छी है हम पिछले कुछ model से note कर रहे हैं के Huawei की build quality गेम बहुत ही solid होती जा रही है अब आते हैं display पे Honor 8X का display मुझे अच्छा लगा मुझे personally बढ़े displays पसंद है और Honor 8X में ये 6.5 inches का IPS LCD panel है जिसका resolution 1080 by 2340 है और pixel density 396 ppi है डिस्प्ले के ऊपर ये notch है और phone के bezels काफी पतले है इसके साथ साथ डिस्प्ले के colors भी vibrant और saturated है अब बात करते हैं performance की Honor 8X में high silicon का Kiran 710 processor है और साथ में Mali G51 GPU है साथ में phone में 4GB RAM है और 128GB built-in storage है इसके साथ साथ phone में full dual sim support भी है जिसका मतलब है कि आप phone में 2 sims और 1 micro SD card सब एक साथ लगा सकते हैं बैतर होता अगर Huawei इस phone में 64GB storage देके 6GB RAM कर देते हैं क्योंकि storage तो expandable है और आप बढ़ा ही सकते हैं लेकिन 4GB RAM एक power user के लिए बनाय हुए phone में थोड़ी कम लगती है performance की बात कर ली जाए तो phone daily usage में बहुत ही snappy था कोई lag या stutter नहीं मैसूस वा और apps बहुत जल्दी जल्दी खुलती थी Geekbench results की बात करें तो Honor 8X का single core score 1602 आया और multi core score 5625 आया जो के कमोबेश वैसा ही है जैसा हमने इस price range के phones में देखा है लेकिन इस Kiran 710 में native quick charge support नहीं है जैसा के हमें Snapdragon 660 में मिलता है और gaming के लिए भी Snapdragon के Adreno GPUs बेटर होते हैं अब आते हैं camera पे Honor 8X में पीछे ये dual camera setup है जिसमें एक 20MP का F1.8 aperture का main sensor है और 2MP का depth sensor है जबके आगे ये 16MP का F2.0 aperture का selfie shooter है camera के results की बात करें तो मुझे इतने पसंद नहीं है camera की color reproduction तो accurate थी लेकिन dynamic range थोड़ी off थी और अकसर images में highlights blown out थी जहां नहीं हो रही थी वहाँ images थोड़ी dull सी लग रही थी portrait mode में subject की edges soft हो रही थी और background blur fake लग रहा था front camera की बात करें तो इधर भी dynamic range थोड़ी off थी और images भी थोड़ी dull सी थी अगर आप camera के लिए phone ढूल रहे हैं तो ये phone आपके लिए नहीं है बेटर होगा अगर आप Oppo की तरफ देखे अब बात करते हैं battery की Honor 8X में 3750 mAh की battery है चोके सुनने में तो impressive लगता है लेकिन इस phone में कोई fast charging support नहीं है और इस price range में हमने Redmi Note 5 Pro जैसे fast charging समेथ 4000 mAh की battery वाले phones भी देखे हैं fast charging ना होना मेरे लिए एक बहुत ही disappointing बात है charging time की बात करें तो phone को empty से 10% charge में 9 minute लगे 25% charge में 20 minute लगे आधी battery होने में 51 minute लगे और पूरी battery होने में तकरीबन 2 गंटे लगे fast charging ना होते हुए ये charging speed इस battery size के लिए काफी decent है बड़ी battery की वज़ासे battery life भी अच्छी थी phone देर दिन आराम से निकालेगा और usage light हो तो दो दिन भी चल जाएगा Honor 8X पिछले Honor phones की तरह performance oriented या power users के लिए बनाया गया है इसकी बड़ी screen, बड़ी battery, ज्यादा storage और full dual gym support सारी वो चीज़े हैं जो power users चाते हैं इसके साथ-साथ Huawei के phones की build quality बहुत आला हो चुकी है और 36,000 की price range में Huawei Honor 8X mid range power users के लिए एक अच्छा option है अब आते हैं giveaway पे दोस्तों जैसा कि आपको पता होगा कुछ दूनों पहले हमने अपने 50,000 subscribers special episode में एक giveaway announce किया था उस giveaway के लिए 1500 से ज्यादा लोगों ने register किया और फिर allmytech.pk ने winners को select किया और हमारे इस giveaway के winners हैं जफर अबास, आयान الدین निजामी तलह अवान, रिजवान अख्तर, रुबैत रजा, फयाद नासिर, सल्मान अकबर, सेफ शेख, फहाद शेख, और अमाद अली रिव्यूस पीके की तरफ से सारे winners को बहुत मुबारक हो और अगर आप ना जीते हो तो मायूस ना हो इंशाला आगे चलके और भी giveaways होंगे दोस्तों इस वीडियो में इतना ही, उमीद आपको वीडियो पसंद आए होगी अगर पसंद आए हो तो वीडियो पर लाइक जरूर दीजेगा और अगर आपने अभी तक हमारे चैनल पर सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर ले और नोटिफिकेशन बेल पर क्लिक कर ले ताकि जब भी क्यों नई वीडियो अपलोड हो तो आपको नोटिफिकेशन आजाए इंशाला आपसे मुलाकात होगी अगली वीडियो में अलाहाफिस